Hello everyone, welcome to BPSC platform. आज का जो हमारा सेशन होगा यूनियन बजट 2022-23 के टॉप एमसीक्यूज़ के ऊपर होगा। हम लोगों ने यूनियन बजट को ऑलरेडी कवर किया है बहुत ही अच्छे तरीके से। जिन्होंने अभी तक यूनियन बजट के वीडियो को नहीं देखा होगा तो वो जाके वीडियो को देख लेंगे। अदरवाइज इस वीडियो को देखने के बाद भी बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं यूनियन बजट के अंदर, वो आपके कंप्लीट हो जाएंगे। हम लोगों ने Bihar budget को भी किया, Bihar budget से संबंधित जितने भी एमसीक्यूज थे हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया है। इसके बाद जो हमारा वीडियो आएगा वो हमारा वीडियो आने वाला है इकोनॉमिक सर्वे जो हमारा इंडिया का हो गया और इकोनॉमिक सर्वे जो हमारा बिहार का हो गया। ये दोनों इकोनॉमिक सर्वे को हम लोग पढ़ेंगे अलग अलग सेपरेटली और उनसे संबंधित जितने भी एमसीक्यूज है हम लोग उसको करने वाले हैं। लगभग चार वीडियोस और आएंगे तो बहुत अच्छा खासा जो करंट अफेयर का पोर्शन है आपकी बीपीएससी प्रीलिम्स में वो यहाँ से कवर हो जाएंगे। तो स्टार्ट करने से पहले हम लोग थोड़ा सा जान लेंगे कि आपका एग्जाम के लिए ओनली पचास दिन से साठ पचास पचपन दिन बचा है आपके एग्जाम को। तो पचास दिनों के अंदर आपको क्या क्या चीज़ें ज़्यादा करना चाहिए। जैसा कि मैंने आपको सेवेंटी डेज का पूरा जो मैंने आपको बताया था कि सेवेंटी डेज के अंदर कैसे कैसे हम लोगों को टॉपिक को कवर करना। ऑलरेडी हम लोगों ने उसमें चार वीक के टॉपिक को कवर किया, मतलब लगभग अट्ठाईस दिन हम लोग उसमें कवर कर चुके हैं। तो जो भी चीज़ें यार बच जाती है फोर्टी टू डेज का, तो वो तो हमारा होते रहेगा। सेवेंटी डेज जो हमारा टास्क है वो तो होते रहेगा। लेकिन मैंने आपको बताया था कि सेवेंटी डेज में हम लोग जो भी चीज़ें कवर करेंगे उसके साथ हम लोग टेस्ट सीरीज को लगाएंगे, क्योंकि मॉक देना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। कोई भी एग्जाम हो, ना ही बीपीएससी की मैं बात करूँगा, एक एक हर एक एग्जाम की मैं बात करूँगा, तो मॉक लगाना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। तो अब जो हमारा फिफ्टी डेज बचा है तो अब हम लोग को मॉक लगाना चाहिए अल्टरनेट डेज पे, या वीक में कम से कम दो या तीन मॉक हम लोग लगा सकते हैं। तो इसलिए आपके लिए यहाँ पे दो मॉक अवेलेबल हैं। ये प्रहार टेस्ट सीरीज आप देख पाएंगे यहाँ पे। ओके, एक सेकेंड, हाँ, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, सेकेंड, यह क्या हो गया, ठीक है, एक प्रहार टेस्ट सीरीज हमारा हो गया ये टू पॉइंट ज़ीरो। और ये पहले हम लोगों ने जो टेस्ट सीरीज लॉन्च किया था sixty seven BPSC test series जो आप देख सकते हैं। तो ये दोनों टेस्ट सीरीज में तो कुल आपको बीस टेस्ट मिलेंगे, तो इनको आप कर सकते हैं, ठीक है, अटेम्प्ट कर सकते हैं। बहुत अच्छा टेस्ट सीरीज है। ओके, और साथ ही साथ बिहार स्पेशल, जिनका अभी तक बिहार से जितने भी स्पेसिफिक जो पूछा जाता है बीपीएससी प्रीलिम्स में, जो जिन्होंने अभी तक बिहार को नहीं पढ़ा है, तो यहाँ पे अगर इन इस कोर्स को परचेज करते हैं तो बिहार हिस्ट्री कवर होगा आपका, बिहार ज्योग्राफी कवर होगा, बिहार इकोनॉमिक्स, ओके, और बिहार पॉलिटी और बिहार करंट अफेयर। तो बिहार वाला जो झंझट है वो सारा यहाँ से आपको कवर हो जाएगा। और ये दोनों टेस्ट सीरीज देंगे तो काफ़ी अच्छा खासा सवाल आप देख सकते हैं कि आपके सामने दस बीस टेस्ट सीरीज मिल रहा है, मीन्स कि आपको तीन हज़ार सवाल आप तो यहाँ से डिस्कस कर लेंगे। तो ये बहुत ही बेहतरीन है आपके लिए, इसको आप परचेज कर सकते हैं।
आइए स्टार्ट करते हैं आज के पहले सवाल के साथ। जो हमारा पहला सवाल है बेसिकली वो कह रहा है कि 2022-23 में जीडीपी का ग्रोथ रेट 2021-22 में क्या रखा गया। मीन्स कि 2022-23 का जो budget है हमारा, अब जब budget आया तो उन्होंने उस budget में बताया कि जो हमारा 2021-22 का जो जीडीपी जो ग्रोथ रहने वाला है वो क्या रहने वाला है। अब कहिएगा कैसे, तो देखिए अभी हमारा फाइनेंशियल ईयर खत्म हुआ नहीं है, अभी हम लोग 21-22 में ही चल रहे हैं, क्योंकि पता है कि फाइनेंशियल ईयर 31 मार्च को खत्म होगा, ठीक है। तो 31 मार्च अभी आया नहीं है और 1 अप्रैल से नया वाला स्टार्ट होगा, तो इसलिए 31 मार्च तक के जो हमारा अभी जो फाइनेंशियल ईयर 21-22 है, तो 21-22 में जो जीडीपी का जो ग्रोथ रेट की बात किया गया वो किया गया 9.2%। ओके, ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है कि overall sharp rebound and recovery of economy is reflective of our country strong resilience. Means कहने का मतलब यह है कि जो इतना ज़्यादा पैंडेमिक हुआ फिर भी हमारा जो कंट्री का इकोनॉमी है वो रिकवरी कर रहा है, इसलिए इंडिया ने अपने इस साल के जो करंट ईयर का इकोनॉमिक ग्रोथ रखा है वो 9.2% एस्टिमेट किया है। ओके, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होगा। ये तो पहला पॉइंट हमारे budget में लिखा हुआ है, तो इसको हमें जानना जरूरी है। अब देखिए सेकंड सवाल कर रहा है कि union budget 2022-23 में टोटल एक्सपेंडिचर क्या है। देखिए जब भी budget आता है तो दो तरह की चीज़ें दिखाया जाता है, एक तो रिसीट, कितना आए, कहाँ से पैसा आएगा और कितना पैसा आएगा और कितना खर्चा करेंगे और कहाँ कहाँ खर्चा करेंगे, यही तो होता है budget. तो 2022-23 का जो budget है उसमें टोटल एक्सपेंडिचर जो है इस बार का वो है उनचालीस पॉइंट पैंतालीस लाख करोड़। तो ये रट जाइएगा, ठीक है, three nine point four five lakh crore है इस बार का हमारा यूनियन बजट फॉर 22-23, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, टोटल एक्सपेंडिचर हो गया। अब देखिए थोड़ा सा अगर हम आगे चलेंगे तो और भी चीज़ों को समझेंगे। इस बार 2021-22 में हम लोगों ने budget कितना रखा था, चौरासी चौंतीस पॉइंट तिरासी लाख करोड़। तो इस बार बढ़ गया ना, उनचालीस पॉइंट पैंतालीस लाख करोड़ एस्टिमेटेड है, ठीक है। हमने budget 2021-22 में चौंतीस पॉइंट तिरासी लाख करोड़ रखा था, लेकिन एक्चुअल में जैसे कि हम अगर अनुमान लगाएंगे, चलो हम आने वाले एक महीने में दो सौ रुपये खर्चा करेंगे, ठीक है, लेकिन हमसे खर्चा हो जाएगा अढ़ाई सौ, ठीक है, तो हमारा budget बढ़ाना पड़ेगा। तो उसी तरह से budget एस्टीमेट जब किया जाता है ना स्टार्टिंग में फरवरी वाला में, तो बाद में फिर लास्ट होते होते नेक्स्ट जो हमारा फाइनेंशियल ईयर आने वाला उससे पहले एक रिवाइज एस्टीमेट होता है कि अभी तक कितना हुआ। तो जो दोबारा रिवाइज एस्टीमेट हुआ उसमें budget जो था इक्कीस बाईस का वो हो गया सैंतीस पॉइंट सत्तर लाख करोड़। ओके, तो देख सकते हैं बढ़ भी सकता है। जैसे अभी कितना, अभी हमारा उनचालीस पॉइंट फोर फाइव लाख करोड़ है, तो ये आगे जाके बढ़ भी जाएगा रिवाइज में या घट भी सकता है रिवाइज में, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं केवल बढ़ेगा। तो इस बार का ये हमारा हो गया thirty nine point four five lakh crore रुपया इस बार का हमारा एक्सपेंडिचर है। अगर रिसिप्ट की बात करेंगे Total receipt other than borrowings in दो हज़ार बाईस तेईस इज बाईस पॉइंट चौरासी। अब देखिए ये तो बाईस पॉइंट चौरासी ये आपको याद रखना है। क्यों याद रखना है कि हमारा इस बार का जो प्राप्ति है, ठीक है, अगर हम अपने कर्जे को हटा, मीन्स कर्जे नहीं, मतलब जो हम उधारी लेते हैं, ठीक है, आपको पता है कैपिटल रिसीट भी होता है, तो अगर उधार को हटा दें तब हमारे बिहार सॉरी भारत सरकार का जो आपका आय है, रिसीट जो है, प्राप्तियां हैं, वो बाईस पॉइंट चौरासी लाख करोड़ है। सवाल पूछेगा कि what is the total receipt excluding borrowings या अदर देन बोरोविंग्स, तो हमारा उत्तर होगा बाईस पॉइंट चौरासी लाख करोड़ रुपया। ओके, ये जो सवाल देख रहे हैं दूसरा नंबर सवाल, इसमें बहुत सारे सवाल छुपे हुए हैं। फिर कहता है कि जो फिस्कल डिफिसिट था हमारा करेंट ईयर का वो सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट है। देखिए हमने दो हज़ार देखिए दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए बोला कि nine point two percent growth rate रहेगा, ठीक है, ग्रोथ रेट रहेगा। और अब हम कब कह रहे हैं, अब क्या कह रहे हैं कि इस बार का जो फिस्कल डिफिसिट रहेगा इक्कीस बाईस का, मैं भी इक्कीस बाईस की मैं बात कर रहा हूँ, ध्यान रखिए अभी इक्कीस बाईस की बात कर रहा हूँ, ओके, वो सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट रहेगा आपका फिस्कल डिफिसिट ऑफ जीएसडीपी, क्योंकि जो भी हमारा जी, जो भी हमारा जीडीपी रहता है, ठीक है, स्टेट कहेंगे तो जीएसडीपी हो जाएगा, लेकिन हम जब यूनियन की बात करें तो जीडीपी होगा। जो हमारा जीडीपी होता है उसके परसेंटेज में निकालते हैं हम लोग, फिस्कल डिफिसिट हो, रेवेन्यू सरप्लस हो, रेवेन्यू डिफिसिट हो, प्राइमरी डिफिसिट हो, जो घाटे निकालते हैं, तो वो छः पॉइंट नौ प्रतिशत रहने वाला है हमारे जीडीपी का इक्कीस बाईस में, ठीक है। यही हम लोगों ने अपने बजट में इक्कीस बाईस बजट में सिक्स पॉइंट एट कहा था। अब आपके मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि बाईस तेईस का क्या रहेगा फिस्कल डिफिसिट, तो हम लोगों ने इस बार जो फिस्कल डिफिसिट की बात किया है छः पॉइंट चार प्रतिशत, छः पॉइंट चार प्रतिशत इस बार के जीडीपी, उस जीडीपी का हम लोगों ने एस्टिमेट किया। तो अब हमें जानना है कि भैया जीडीपी क्या, जीडीपी कितना रहने वाला है। तो बजट एस्टिमेट जो बाईस तेईस का है वो जीडीपी हमारा है दो सौ अंठावन लाख करोड़ रुपया, ठीक है, कितना लाख करोड़ रुपया हमारा जीडीपी है बाईस तेईस में हम लोगों ने अनुमान लगाया। हाँ, अब जो हम लोग अनुमान लगाए हैं तो पिछला साल का जो जीडीपी था इक्कीस बाईस का, ये क्या रिवाइज, रिवाइज मतलब कि इतना हम लोग प्राप्त ऑलरेडी कर, हमारा जीडीपी हो चुका है। तो रिवाइज एस्टिमेट जो हमारा इस बार का है इक्कीस बाईस का है वो दो सौ बत्तीस लाख करोड़ है। तो देखिए दो सौ बत्तीस लाख करोड़ हमारा रिवाइज एस्टिमेट है और हम मान रहे हैं कि हमारा बाईस तेईस में दो सौ अंठावन लाख करोड़ हो जाएगा, तो लगभग ग्यारह परसेंट से हमारा जीडीपी ग्रोथ करेगा, ऐसा हम लोगों ने अनुमान लगाया। कवर हो गया आपका। सवाल नंबर तीन कह रहा है कि रिवाइज फिस्कल डिफिसिट कितना होगा इस फाइनेंशियल ईयर में, इसकी इक्कीस बाईस की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है।
क्योंकि रिवाइज जहां लिखा रहेगा मतलब कहने का कि ये आपका जो साल चल रहा है उसके बारे में बात कर रहा है, ठीक है, आने वाला साल की बात नहीं कर रहा है। तो रिवाइज फिस्कल डिफिसिट हमारा कितना इस बार का है, तो आप कहेंगे 6.9%, क्योंकि हम लोगों ने अनुमान लगाया था कि इस बाईस में ये कितना रहने वाला है 6.8, लेकिन हो गया कितना 6.9% ऑफ द जीडीपी, ठीक है, तो हमारा यह कवर हो गया। अब देखिए फिर कह रहा है कि निर्मला सीतारमन अभी तक कितना बार budget को प्रेजेंट की है। निर्मला सीतारमन अभी तक कुल 4 बार budget को प्रेजेंट की है। हम लोग देखेंगे समझेंगे। और इस बार का जो budget इन्होंने पेश किया वो सबसे छोटा, मीन्स की जो भाषण होता है ना budget स्पीच, तो जब भी budget पेश होता है आ, हमारे संसद में, तो सबसे पहले आ, जो फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं ना उनके budget, उनके भाषण से ही स्टार्ट होता है। तो जो उन्होंने जो स्पीच दिया वो सबसे पहले सबसे लंबा जो स्पीच उन्होंने दिया था 2020-21 वाला budget में, और इस बार केवल 90 मिनट का इन्होंने अपना भाषण दिया, ठीक है। तो ये भी सवाल पूछ सकता है कितना बार अभी तक budget पेश किया निर्मला सीतारमन ने, और निर्मला सीतारमन ने सबसे कम जो budget में जो भाषाएं मतलब शब्दों का इस्तेमाल किया है, सबसे कम ड्यूरेशन का जो रहा वो इस बार का था 19 मिनट का था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। How much amount is allocated for the Atmanirbhar Bharat Rozgar Yojana. तो आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना के लिए जो अमाउंट एलोकेट हुआ है वो चौंसठ सौ करोड़ रुपया एलोकेट हुआ है, ठीक है। देखिए आत्मनिर्भर योजना के लिए चौंसठ सौ करोड़ रुपया एलोकेट हुआ है, क्योंकि कहीं ना कहीं अब आत्मनिर्भर के ऊपर बहुत ज़्यादा इंडिया फोकस कर रहा है हर एक क्षेत्र में, चाहे वो डिफेंस के मामले में हो, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ये देखते हैं ये रिवाइज एस्टीमेट कितना है, पाँच हज़ार करोड़ रुपया खर्चा किया था हम लोगों ने रिवाइज एस्टीमेट इक्कीस बाईस में, लेकिन इस बार कितना खर्चा करने वाले हैं चौंसठ सौ करोड़। तो ये आपको डाटा को याद रखना है, चौंसठ सौ करोड़ ये याद रखना है, ओके। वही प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना पूछेगा तो कितना करेंगे हम लोग खर्चा, दस हजार करोड़, ठीक है। तो ये सारे डाटा तो आपको याद रखने हैं। आगे चलते हैं हम लोग, कह रहा है कि how much amount is allocated for the ministry of agriculture and farmer welfare. कह रहा है कि एग्रीकल्चर और फार्मर वेलफेयर जो है उनके लिए कितना रुपया खर्चा करेगी हमारे इस budget में, तो खर्चा करने वाले एक लाख बत्तीस हज़ार पाँच सौ तेरह करोड़ रुपये। देखिए ये सारे budget के हाईलाइट्स हैं। तो देखिए हम लोग एग्रीकल्चर एंड फार्मर वेलफेयर में इतना खर्चा करेंगे, उसके बाद रेलवे में इतना खर्चा करेंगे, होम अफेयर्स में इतना खर्चा करेंगे और रूरल डेवलपमेंट के लिए इतना खर्चा करेंगे। अब डाटा कैसे याद रहेगा, बहुत ही ऐसा टफ भी नहीं है और हल्का भी नहीं है। तो हम क्या करेंगे, बार बार चीज़ों को रिपीट करेंगे, एमसीक्यूज के माध्यम से बनाएंगे तो डाटा याद हो जाएगा, इस चीज़ के लिए परेशान नहीं होना है, ओके ओके। तो ये आप सारा ये डाटा देख सकते हैं, जिसमें तो कुछ ऐसे छः सात मिनिस्ट्री हैं, छः सात स्कीम्स हैं, उनको उनका जो डाटा है वो आपको याद होना चाहिए, ठीक है। बेसिकली बीपीएससी के लिए तो आपका Bihar budget कंप्लीट होना चाहिए, union budget का कुछ कुछ पार्ट होना चाहिए, ठीक है।
सवाल नंबर सात कह रहा है कि यूनियन बजट 2022-23 में हर घर नल से जल के लिए कितने घरों को कवर किया जाएगा। देखिए हर घर जो जो ये स्कीम है इसमें three point sorry three point eight crore घरों को कवर किया जाएगा। अभी तक आप देख सकते हैं कि बहुत सारा इसके माध्यम से बहुत सारे घरों को कवर भी किया गया है, हर घर नल से जल जो है। अब 3.8 करोड़ 2022 जो अगला जो फाइनेंशियल ईयर आने वाला है उसमें 3.8 करोड़ घरों को मतलब कवर किया जाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। ओके, और इसके लिए साठ हजार रुपया जो साठ हजार करोड़ रुपये सॉरी साठ हजार करोड़ रुपये अलोकेटेड किए गए हैं दो हज़ार बाईस तेईस में। चौंसठ सौ करोड़ पूछेगा तो आत्मनिर्भर वाला में आपको याद रहना रहना चाहिए। प्रधानमंत्री सुरक्षा जो स्वास्थ्य वाला पूछेगा तो आपको दस हज़ार करोड़ याद रहना चाहिए। अब अगर हर घर जब नल से जल के बात कहेगा तो साठ हज़ार करोड़ आपको याद होना चाहिए। ठीक है, देखिए मैं बार रिपीट भी करवा दे रहा हूँ। अब देखिए जल जीवन मिशन के लिए वही सेम चीज़ है, देखिए यहाँ पे साठ हज़ार करोड़ रुपया। प्रधानमंत्री सड़क योजना के लिए उन्नीस सौ सॉरी उन्नीस हज़ार करोड़ रुपया। ओके, और पीएम किसान के लिए अड़सठ हज़ार करोड़ रुपया। ये कुछ ऐसे स्कीम्स हैं जिनको आपको याद रखने हैं। ठीक है, याद रखने एकदम हंड्रेड परसेंट। निर्मला सीतारामन की बात कह रहे हैं कि इन्होंने कितना एलोकेट किया है, 3.8 करोड़ हाउस होल्ड्स को, 3.8 करोड़ घरों को हर घर नल से जोड़ने के लिए कितना पैसा खर्चा किया जाएगा। तो अभी मैं अभी जस्ट मैंने बताया कितना, तो आपका उत्तर हो जाएगा साठ हज़ार करोड़। ठीक है, national highway network will be expanded by how many kilometre in 2022-23। जो नेशनल हाईवे है उसको कितने किलोमीटर बढ़ाया जाएगा 2022-23 में, तो जो नेशनल हाईवे की जो लंबाई है दो हज़ार बाईस तेईस में उसका विस्तार पच्चीस हज़ार किलोमीटर तक किया जाएगा। ठीक है, आप देख सकते हैं कि रोड एंड ट्रांसपोर्ट हाईवे के लिए इतना देख सकते हैं उन एक लाख निन्यानवे हज़ार करोड़ रुपये का एलोकेशन है। ठीक है, मतलब लगभग दो सौ लाख, दो सौ सॉरी ओके दो लाख करोड़ रुपये का लगभग मैं तो कहने का मतलब कि एलोकेशन है। तो ये आप देख सकते हैं। और देखिए सबसे ज़्यादा जो एलोकेशन आप देख सकते हैं ना इस बार वो डिफेंस मिनिस्ट्री को, किस मिनिस्ट्री को है, मिनिस्ट्री में पूछेगा तो क्या उत्तर होगा हमारा, डिफेंस मिनिस्ट्री। स्कीम में पूछेगा तो क्या उत्तर होगा हमारा, मनरेगा। ठीक है, तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में सबसे ज़्यादा खर्चा करने वाले हैं इस बार हमारा केंद्र सरकार, पाँच लाख पच्चीस हज़ार एक सौ छियासठ करोड़ रुपये, लगभग आठ परसेंट हमारे पूरे बजट का है। ठीक है, पूरे बजट का उनचालीस पॉइंट फोर फाइव लाख करोड़ हमारा इस बार का बजट है। ठीक है, तो उसका आठ परसेंट जोड़ लीजिए कितना हो गया हमारा लगभग, आप देख सकते हैं कि फाइव बावन पाँच लाख पच्चीस हज़ार एक सौ छियासठ करोड़ रुपया खर्चा करेगी इस बार, ठीक है। तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा। ओके, अब हम बात करेंगे, आगे चलेंगे थोड़ा सा। यहाँ देखिए लिखा हुआ है अभी कि नेशनल हाईवे नेटवर्क पच्चीस हज़ार किलोमीटर फैलाया जाएगा, जिसमें बीस हज़ार करोड़ रुपये खर्चा होगा। कितना खर्चा होगा? बीस हज़ार करोड़ रुपये खर्चा होगा। पच्चीस हज़ार किलोमीटर तक जो नेशनल हाईवे जो हैं नेटवर्क्स हैं उनको बढ़ाया जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं होगा, आप लोग चीज़ों को समझ पा रहे होंगे। आगे चलते हम लोग। As per union budget 2022-23 as a part of Atmanirbhar Bharat, same चीज़ें हैं। कह रहा है कि आत्मनिर्भर भारत के माध्यम में के अंतर्गत कह रहा है कि कितने किलोमीटर रेलवे नेटवर्क को कवच माध्यम से, तो कवच मतलब क्या है ना, जैसे ट्रेन जो टकरा जाती है ना, तो एक, एक तरह का सिस्टम होगा जैसे कि ट्रेन ऑटोमेटिक रुक जाएगी। अगर एक ही एक ही ट्रैक पे ट्रेन चल रही है तो ऑटोमेटिक रुक जाएगी, किसी कोई भी चीज़ देखेगी या कोई भी चीज़ ऐसा उसको लगेगा तो उस तरह सेंसर लगेगा। तो एक कवच एक तरह का टेक्नोलॉजी है, वर्ल्ड क्लास टेक्नोलॉजी है कैपेसिटी ऑगमेंटेशन के लिए। तो वो उसके अंदर जो रेलवे लाइन जो कवर किए जाएंगे, ठीक है, वो रेलवे लाइन की लंबाई की अगर हम बात करेंगे तो 2000 किलोमीटर जो रेलवे लाइन है लंबाई है उनको कवर किया जाएगा union budget के कवच कवच वाले इस सिस्टम से, ठीक है। कितना किलोमीटर? 2000 किलोमीटर रेलवे लाइन। अब देखिए रेलवे के माध्यम से देखेंगे तो वन नेशन वन प्रोडक्ट की बात किया गया इस बार। 2000 किलोमीटर आप, आपने देख लिया कि कवच के अंदर आ जाएगा। 4000 नए वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलेगा, ठीक है, चार हज़ार नए वंदे भारत ट्रेन चलेंगे और मतलब लगभग तीन साल में इतने ट्रेन मैन्युफैक्चर किए जाएंगे, ठीक है। और 100 पीएम गति शक्ति कार्गो टर्मिनल्स भी आपके डेवलप किए जाएंगे। तो 4000 नए वंदे भारत ट्रेन बनेगा तीन सालों में, और अगला तीन साल तीन साल में 100 पीएम गति शक्ति कार्गो टर्मिनल भी बनेंगे। पीएम गति शक्ति जो फोर प्रायोरिटीज हैं इस बार के बजट में, उसमें पीएम गति शक्ति भी आपको देखने को मिलता है। ओके, आगे चलेंगे। कह रहा है कि reiterating government commitment to reduce import and promote आत्मनिर्भरता in equipment for the arm force. देखिए अब क्या है ना कि जितने भी आर्म्स फोर्सेज के जितने भी आपके इक्विपमेंट्स होते हैं, बंदूक हो गया, जो भी चीज़ें होती है, तो हम लोग ज़्यादातर फॉरेन से मंगाते हैं। लेकिन अब क्या है ना कि जो जो इंडस्ट्री हमारे कंट्रीज के अंदर है उन इंडस्ट्रियों को दिया जाएगा बनाने के लिए, उन इंडस्ट्रियों से खरीदा जाएगा। तो उनका जो था कैपिटल प्रोक्योरमेंट जो बजट था, मतलब कि जो भी चीज़ें हमें खरीदना है तो हम लोग पहले भारत के अंदर जितने भी इंडस्ट्रीज हैं, जैसे बंदूक वंदूक खरीदना है तो हम लोग लगभग पहले हम अंठावन परसेंट अपना, जैसे कि मान लेते हैं अगर सौ करोड़ रुपया खर्चा करेगी डिफेंस डिफेंस मिनिस्ट्री की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, मतलब अगर सौ करोड़ रुपया कोई भी आर्म्स या एनुमेशन खरीदने के लिए खर्चा कर रही है कोई भी चीज़ें डिफेंस के मामले में, तो उसमें अंठावन करोड़ रुपये मीन्स के अट्ठावन करोड़ रुपये का जो भी खरीदारी होगा वो पहले होता था हमारे इंडिया से। बाकी हम लोग मतलब कि आत्मनिर्भर है तब इतना हो रहा था, उससे पहले तो और भी कम था, हम लोग फॉरेन पे डिपेंड थे, फॉरेन से खरीदते थे। लेकिन अब इसको अड़सठ परसेंट, अब अगर हम सौ रुपये खर्चा करेंगे तो लगभग सिक्सटी एट रुपीज़ का सामान हम लोग अपने इंडिया से ही खरीदेंगे। तो ये हम कहीं ना कहीं आत्मनिर्भर को लेके इक्विपमेंट के मामले में आपको देखा जा रहा है, ठीक है। तो sixty eight percent is the right answer. आप देख सकते हैं फिस्कल डिफिसिट दो हज़ार बाईस तेईस में कितना रखा गया है। अभी मैंने बताया कि इस बार का जो फिस्कल डिफिसिट है बाईस तेईस में वो सिक्स पॉइंट फोर परसेंट, इक्कीस बाईस में पूछेगा रिवाइज तो सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट, इक्कीस बाईस में पूछेगा क्या रखा था एस्टिमेट तो सिक्स पॉइंट एट परसेंट। तो इस सवाल का उत्तर तो हमारा बाईस से पूछा तो छः पॉइंट चार प्रतिशत हो जाएगा। फिस्कल डिफिसिट क्या होता है? जितना भी सरकार खर्चा कर रही है, जितना भी सरकार खर्चा कर रही है, जैसे कैपिटल एक्सपेंडिचर हो या रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हो, और सरकार कितना कमा रही है, अगर हम लोन को हटा दे, ठीक है, लोन जो सरकार लेती है उसको हटा दे तो, तो जितना सरकार कमा रही है और जितना सरकार खर्चा कर रही है, इन दोनों का डिफरेंस जो होता है वो फिस्कल डिफिसिट राजकोषीय घाटा कहलाता है, जो इस बार कितना रहने वाला है देख सकते हैं, ठीक है, सोलह लाख सॉरी हाँ सोलह लाख इकसठ हज़ार एक सौ छियानवे, सोलह लाख इकसठ हज़ार एक सौ छियानवे करोड़ रुपये का भारत सरकार का फिस्कल डिफिसिट। फिस्कल डिफिसिट को हम एक ये भी कर सकते हैं कि सरकार अपने जो भी चीज़ें हैं, रेवेन्यूज़ के जो खर्चे हैं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, सरकार अपने एक्सपेंडिचर को पूरा करने के लिए, अपने एक्सपेंडिचर के रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए जो बोरोविंग्स लेंगी, जो पैसे उनको लगेंगे, जो घाटा एक तरह से, वो आपका फिस्कल डिफिसिट। That is, आप समझ सकते हैं ना ये चीज़ें कि अगर मान लेते हैं कि आपका इनकम सौ रुपया है, आप खर्चा करें एक सौ बीस रुपया, तो आपका बीस रुपये ये घाटा हो गया, आप बीस रुपये का पूर्ति कहीं ना कहीं से करेंगे तो दैट इज़ फिस्कल डिफिसिट, ये आप समझ सकते हैं। रेवेन्यू डिफिसिट समझेंगे कि जितना भी सरकार का रेवेन्यू है उससे ज़्यादा अगर सरकार रेवेन्यू के मामले में, जैसे कि सरकार का जितना भी रेवेन्यू रिसीट है, राजस्व प्राप्ति है, और सरकार राजस्व में खर्चे कर रही है ज़्यादा, सौ रुपया सरकार का सैलरी, मान लें कि सौ रुपया आपका सैलरी है और आप अपने डेली के रिकरिंग जो आपके खर्चे हैं, रिकरिंग खर्चे मीन्स के बच्चों को पढ़ाने का खर्चा, वो आपका सौ रुपये से ज़्यादा हो जाएगा, मीन्स एक सौ बीस रुपये खर्चे हो जा रहे हैं, दैट इज़ देख सकते हैं। तो ये बीस रुपये क्या हो गया आपका रेवेन्यू डिफिसिट हो गया। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू रिसीट आप समझ चुके होंगे, अब मैंने budget में अच्छे तरीके से कवर किया है, आप bihar budget को देख लीजिए, समझ में आ जाएगा, ठीक है। इफेक्टिव रेवेन्यू डिफिसिट आप देख सकते हैं, ये सारे चीज़ें टू पॉइंट सिक्स परसेंट रहने वाला है। तो ये परसेंटेज आप याद रखिए, डाटा याद मत रखिए, क्योंकि देखिए आपका जो जी डी पी इस बार का है, ठीक है, उसका ही परसेंटेज रहेगा। तो अगर आपको जीडीपी याद है रेफर स्केल में तो आपको उसको परसेंटेज के माध्यम से उसके अमाउंट को भी निकाल सकते हैं। सवाल नंबर तेरह क्या तेरह क्या कहता है कि 2022 का जो budget है वो कितने पिलर्स पे है या कितने एरिया को प्रायोरिटीज दे रहा है या कितने सेक्ट मतलब आप कह सकते हैं कि क्षेत्रों पे वो केंद्रित है। तो ये पिलर प्रायोरिटीज ये सब में आपको ज़्यादा ये कंफ्यूज नहीं होना है। बस मेन जो इस बार का budget हमारा चार चीज़ पे फोकस कर रहा है, वो चार चीज़ क्या क्या है देख सकते हैं। पीएम गति शक्ति, पीएम गति शक्ति एक बहुत ही इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। जैसे कि इसके अंदर बहुत सारे जो सेवन जो मिनिस्ट्रीज हैं, सेवन इंजन जो हैं, वो सारे मिनिस्ट्री एक साथ वर्क करेंगे, कोलैबोरेट होकर काम करेंगे। ओके, मैंने एग्जांपल देके बताया था आपको बाहर budget वाला सेशन में। इंक्लूसिव डेवलपमेंट है और उसके बाद प्रोडक्टिव इन्हेंसमेंट आप देख सकते हैं, सनराइज अपॉर्चुनिटीज हैं, उसके बाद फाइनेंसिंग ऑफ इन्वेस्टमेंट, ये सारे आपके आपके आ जाएंगे इसमें फोर प्रायोरिटीज के अंदर। ठीक है, तो चारों का नाम कम से कम याद रखिए। ओके, आगे चलेंगे। देखिए यही है कि हम लोग जो 75 जो हम लोग का जो अमृत महोत्सव जो चल रहा था, ऑलरेडी हम लोग 45 जो 75 डे जो सॉरी 75 ईयर जो हमारा है भारत की आज़ादी के बाद, वो उसमें हम लोग एंट्री कर चुके हैं, मीन्स कि हो चुका है। अब हमारा 75 से आज़ादी के 75 से बाद वाला, मीन्स कि आज़ादी के 100 साल जो आने वाले हैं, 75 से 100 के बीच में जो हमारा जो अब आने वाला है, लगभग आप यहाँ से जोड़ लेंगे दो हज़ार सैंतालीस, दो हज़ार सैंतालीस, तो ये हमारा आज़ादी का 100 साल हो जाएगा। तो यहाँ तक का जो टाइम पीरियड है 2022 से लेकर सैंतालीस तक का, इसको बोला गया अमृत काल। हम लोग अमृत काल में प्रवेश कर रहे हैं, इसलिए हम आने वाले 25 ईयर में चार प्राथमिकताओं पे जोर देंगे। तो वही है गति शक्ति, समेकित विकास, निवेश को वित्तीय मदद, और ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं हिंदी में है। कैपिटल एक्सपेंडिचर जो इस बार खर्चा करने वाली है बिहार सरकार, सॉरी मैं बार बार बिहार सरकार बोल रहा हूँ, सॉरी, ये जो भारत सरकार खर्चा करने वाली है कैपिटल एक्सपेंडिचर पूंजीगत व्यय जो है चालू वर्ष में, वो 5.54 लाख करोड़ रुपया है। ठीक है, समझ बात को। ये क्या चालू वर्ष में इसकी 2021-20 में जो आपने कैपिटल एक्सपेंडिचर जो किया वो 5.54 लाख करोड़ किया, लेकिन इस बार जो खर्चा जो है वो 7.5 लाख करोड़ रुपीस का करने वाले हैं, तो कितना परसेंट से बढ़ गया। तो ये तो आप परसेंटेज निकाल भी सकते हैं, लेकिन उत्तर होगा 35.4%। ओके, तो ये ध्यान दीजिएगा कि हमारा जो इस बार का जो हम लोगों ने कैपिटल एक्सपेंडिचर करने की जो बात की वो 5.554 लाख करोड़ है, लेकिन आने वाला समय बाईस तेईस में हम लोग 7.5 लाख करोड़ तक के खर्चा करेंगे, तो लगभग हम लोग अपने पूंजीगत व्यय में पूंजीगत व्यय में 35.4% की बढ़ोतरी कर रहे हैं। ओके, अब कह रहा है कि आउटले इन दो हज़ार बाईस तेईस to be 2.9% of GDP. कह रहा है कि जो हम लोग कैपिटल एक्सपेंडिचर में जो खर्चा करेंगे, ठीक है, दो हज़ार बाईस तेईस में, वो हमारे जीडीपी का पॉइंट नौ प्रतिशत रहने वाला है, मतलब वो तीन प्रतिशत रहने वाला है। ओके, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। जैसे कि आप देखिए ना, हमारा इस बार कितना दो सौ बावन लाख करोड़ रुपया हमारा, दो सौ बावन लाख करोड़ रुपया हमारा जीडीपी है, इसका तीन परसेंट कितना हुआ, साढ़े सात लाख करोड़ रुपया, तो हमारा इस बार का वही सेम चीज़ें हैं। अगर इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर बोलेगा तो वो हमारा दस पॉइंट सिक्स एट लाख करोड़ रुपीज है, इस बार को ध्यान रखिए, जो कि हमारे जीडीपी का चार पॉइंट एक। देखिए इफेक्टिव अलग है, इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है ये अलग है, ठीक है, ten point six eight lakh crore rupees हमारा हो जाएगा इस बार का इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर। ओके, ये ध्यान रखिएगा। आगे चलेंगे हम लोग, इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर हमारे बिहार सॉरी हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट का दस पॉइंट सिक्स एट लाख करोड़ रुपया है, जो कितना परसेंट है, अभी मैंने बताया कि फोर पॉइंट टू परसेंट हो जाएगा, फोर पॉइंट टू परसेंट हो जाएगा। और अगर केवल कैपिटल एक्सपेंडिचर पूछेगा तो टू पॉइंट नाइन परसेंट हो जाएगा जीडीपी का, जो साढ़े सात लाख है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। या सॉरी ये फोर पॉइंट वन आ गया है, सॉरी हाँ sorry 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 कोई बात नहीं, ये फोर पॉइंट वन परसेंट, ठीक है, फोर पॉइंट वन परसेंट ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं हम लोग। फिर कह रहा है कि जो हमारा इस बार का जो कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है दो हज़ार बाईस तेईस का, वो साढ़े सात लाख करोड़ रुपया है, तो हमारे जीडीपी का कितना परसेंट होगा? फिर सेम चीज़ें, ये सवाल को तीन बार मैंने क्यों डाला, क्योंकि आपका ये परसेंटेज याद हो जाए। तो साढ़े सात लाख करोड़ रुपये जो खर्चा करेंगे वो हमारे जीडीपी का आराम से देखेंगे टू पॉइंट नाइन परसेंट है हमारा, इजीली रूप से। कह रहा है कि one class one TV channel programme जो है पीएमई विद्या के अंतर्गत में, उसमें पहले बारह चैनल थे, अब कितने चैनल हो जाएंगे, क्योंकि एजुकेशन के क्षेत्र में सरकार काम कर रही है। तो जो हमारा अभी देखिए, अभी ज़्यादातर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म सब चीज़ें हो चुके हैं, क्लासेज ऑनलाइन चल रही हैं, तो उसके माध्यम से जो पहले बारह चैनल था उस चैनल की संख्या को अब सीधे सीधे दो सौ चैनल कर दिया जाएगा। पीएमई विद्या के अंतर्गत में one class one TV channel में टू हंड्रेड चैनल्स को कवर किया जाएगा। ओके, आप देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें हैं, वर्चुअल लैब बनेगा या डिजिटल यूनिवर्सिटी सेटअप किया जाएगा। ओके, देखिए स्किल डेवलपमेंट को क्षेत्र में भी किया जाए, जो भी लोग हैं उनके स्किल को डेवलप करने के माध्यम के लिए digital ecosystem for skilling and livelihood Desh stack e portal को लॉन्च किया जाएगा। ठीक है, देश स्टैक ई पोर्टल को लॉन्च किया जाएगा। उसी के साथ drone Shakti for drone as a service के रूप में इसको भी प्रमोट किया जाएगा स्टार्टअप के रूप में, ड्रोन के रूप, ड्रोन को। तो ये drone as a service, drone Shakti और देश स्टैक ई पोर्टल, ये दोनों के बारे में आपको ध्यान में रखना है। High quality e content provide किया जाएगा, डिजिटल टीचर्स होंगे, ओके, वर्चुअल लैब्स होंगे, ठीक है, इस बात के हम ध्यान रखें। ओके, सौ परसेंट ऑफ पोस्ट ऑफिस, कितने पोस्ट ऑफिस को, कितने डाकघरे को, डाकघर को कोर बैंकिंग सिस्टम पे लाया जाएगा। कोर बैंकिंग सिस्टम मतलब कि जो भी पोस्ट ऑफिस वाले जो खाते होते हैं उनको नेट बैंकिंग के माध्यम से जोड़ा जाएगा, ठीक है, मोबाइल बैंकिंग से जोड़ा जाएगा। तो वो हंड्रेड परसेंट जी मतलब कि पूरी पूरी तरह से सारे जो पोस्ट ऑफिस होंगे, तो लगभग जो हम लोग कवर करने वाले हैं डेढ़ लाख पोस्ट ऑफिस को, हंड्रेड मीन्स की कहने का मतलब कि हंड्रेड परसेंट ऑफ डेढ़ लाख पोस्ट ऑफिस, पूरे भारत के अंदर डेढ़ लाख पोस्ट ऑफिस जो हैं वो हंड्रेड परसेंट बैंकिंग सिस्टम के अंदर आ जाएगा। और कह रहा है कि शेड्यूल कमर्शियल बैंक जो है वो पचहत्तर डिजिटल बैंकिंग यूनिट सेटअप करेंगे पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट में, क्योंकि आज़ादी का पचहत्तरवां साल है तो पचहत्तर डिजिटल बैंकिंग यूनिट सेटअप किया जाएगा पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट में। ओके, सवाल नंबर नाइनटीन कह रहा है कितना करोड़ रुपया खर्चा करेंगे अस्सी लाख घरों को बनाने के, के लिए पीएम आवास योजना के अंतर्गत। तो पीएम आवास योजना के अंतर्गत अस्सी लाख घरों को बनाने के लिए जो खर्चा कर रहे हैं हम लोग वो कर रहे हैं अड़तालीस हज़ार करोड़ रुपया, ठीक है, अड़तालीस हज़ार करोड़ रुपया। अब देखिए नेशनल हेल्थ मिशन में सैंतीस हज़ार आठ सौ करोड़ रुपया खर्चा करेंगे। ओके, जल जीवन में तो अभी मैंने बताया साठ हज़ार करोड़ रुपया खर्चा करेंगे। पीएम किसान में हम लोग अड़सठ हज़ार करोड़ रुपया खर्चा करेंगे। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क में उन्नीस हज़ार करोड़ रुपया खर्चा करेंगे और नेशनल एजुकेशन मिशन में हम लोग उनचालीस हज़ार पाँच सौ तिरपन करोड़ रुपया खर्चा करेंगे। ठीक है, ये ध्यान रखिए, सारे डाटा महत्वपूर्ण, सारे डाटा महत्वपूर्ण है। ऑलरेडी मैं तो बहुत कुछ कवर भी करवाया हूँ बजट में, और ये वाला पीडीएफ से भी आप कवर कर लीजिएगा। ठीक है, what will the financial outlay for the prime minister development. देखिए प्रधानमंत्री का एक नया इनिशिएटिव है जो नॉर्थ ईस्ट रीजन्स हैं उनके डेवलपमेंट के लिए पीएम डिवाइन स्कीम लॉन्च किया गया, और इस स्कीम पे जो स्टार्टिंग में जो खर्चा किया जाएगा पैसा पूर्वोत्तर क्षेत्र के विकास के लिए, वो किया जाएगा पंद्रह सौ करोड़ रुपये। ठीक है, ओके, देख सकते हैं। और इस स्कीम के अंदर उनको किस तरह से लाइवलीहुड्स एक्टिविटीज़ में रह-, रखना है, यूथ एंड वीमेंस जो भी हैं आपके नॉर्थ ईस्ट रीजन वाले, उनके माध्यम से उनके सोशल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स होंगे। तो कुल मिला के पूर्वोत्तर क्षेत्र के विकास के लिए पंद्रह सौ करोड़ रुपया खर्चा करेगी पीएम डिवाइन स्कीम्स के माध्यम से दो हज़ार बाईस तेईस में सरकार। ठीक है, आगे चलेंगे। Emergency credit line guarantee schemes की जो डेट है उसको बढ़ा दिया गया। एक तरह का एक ऐसा स्कीम है जिससे कि जितने भी पेंडेमिक के टाइम में जितने भी आपके M S C, M S, sorry, M S M E जो रहे, जितने भी आपके छोटे लघु उद्योग, जो सूक्ष्म लघु उद्योग वाले जो कंपनी रहे, उनका कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हुआ, उनको कहीं ना कहीं फाइनेंशियल रूप से बहुत ज़्यादा दिक्कत हुआ, उनको सारे बंद हो गए। तो उनको कहीं ना कहीं एक तरह का लोन प्रोवाइड करवाना जाएगा, लोन प्रोवाइड किया जाएगा विदाउट एनी कोलेटरल, उन्हें कोई भी गारंटी की ज़रूरत नहीं होगी, उनको सरकार उनके रूप में गारंटी के रूप में रहेगा। तो उनका जो लोन प्रोवाइड करने की जो जो तिथि है उसको पिछला बार बढ़ाया गया, तो इस बार बढ़ाया गया मार्च दो हज़ार तेईस तक। ओके, ये देख सकते हैं कि जितने भी आपके उद्यम वाले जो पोर्टल, मतलब एमएसएमई जो वाले जो पोर्टल उद्यम है, ई श्रम है, एनसीएस है, असीम पोर्टल, ये सबको इंटरलिंक किया जाएगा। 130 लाख एमएसएमई को प्रोवाइड किया जाएगा emergency credit link guarantee scheme. इतनी, इतनी कंपनी जो है एमएसएमई कंपनी, 130 लाख कंपनी को इस स्कीम के अंदर लाया जाएगा। इसकी मार्च 2023 तक बढ़ा दिया गया और ये लिखा कि जो गारंटी कवर था इस स्कीम के अंतर्गत पचास हज़ार करोड़ का, उसको बढ़ा के पाँच लाख करोड़ कर दिया गया। दो लाख करोड़ एडिशनल क्रेडिट मिलेगा माइक्रो स्मॉल एंटरप्राइजेस के लिए, जो आपके ट्रस्ट माइक्रो जो सी जी टी एम एस सी के अंदर में है, ठीक है। जो सी जी टी एम एस सी के अंदर में ये एक तरह का ट्रस्ट है, ये जो क्रेडिट गारंटी ट्रस्ट है एक तरह का ऐसा ट्रस्ट है जो एम एस सी कंपनीज को लोन प्रोवाइड करती है विदाउट एनी कोई भी इसके मतलब कहने का मतलब गारंटीज नहीं होते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो ये दो लाख करोड़ रुपये का एडिशनल क्रेडिट दिया जाएगा। ओके, कह रहा है कि कौन सा ऐसा प्रोजेक्ट है, कौन सा ऐसा प्रोग्राम है जो भी बॉर्डर विलेज है, जो कि जम्मू एंड कश्मीर वाला जो एरिया में जो भी बॉर्डर विलेज है, क्योंकि देखिए वहाँ पे सैनिक जाते हैं तो उनको कहीं ना कहीं उनमें रहने के भी मिलती हैं और बहुत सारे कहीं ना कहीं उनसे हेल्प भी होता है सैनिक को, तो उन गाँवों को विकसित किया जाएगा, उन गाँवों को कनेक्टिविटी दिया जाएगा, उन गाँव में रोड के रोड जोड़ा जाएगा, उन गाँव में नेटवर्क की सुविधाएं दी जाएगी। तो उनके लिए जो प्रोग्राम है वो है vibrant village programme. Vibrant village programme launch किया गया है इस बार के बजट में। बॉर्डर वाला जो इलाका है, बॉर्डर वाला जो एरियाज है, उन क्षेत्रों के लिए इस बात को ध्यान रखना है, ठीक है। केमिकल फ्री नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट किया जाएगा और उसमें जो इनिशियल स्टेज पे जो सरकार फोकस करने वाली है वो गंगा के किनारे जो पाँच किलोमीटर के जो एरियाज है गंगा नदी के किनारे, उन पाँच किलोमीटर एरिया के कॉरिडोर में रासायनिक रासायनिक मुक्त प्राकृतिक खेती को बढ़ावा दिया जाएगा। तो फाइव किलोमीटर हमारा उत्तर होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। अब इसमें देखिएगा दो पॉइंट थ्री सेवन मीन्स कि लगभग देख सकते हैं कि दो पॉइंट सैंतीस लाख करोड़ रुपए का डायरेक्ट पेमेंट किया जाएगा एक पॉइंट सिक्स थ्री करोड़ फार्मर को, जब आपके एमएसपी पे वीट एंड पैडी को खरीदा जाएगा तो लगभग एक पॉइंट तिरसठ करोड़ फार्मर को फायदा पहुंचेगा और इस पे ऊपर सरकार 2.37 लाख करोड़ रुपए का खर्चा करेगी एम एमएसपी पर धान खरीदने के माध्यम से, ठीक है। अब देखिए किसान ड्रोन को लॉन्च किया जाएगा कि ड्रोन के माध्यम से खेतों का मूल्यांकन होगा, फसलों का मूल्यांकन होगा, जो लैंड रिकॉर्ड उनका डिजिटाइजेशन होगा, स्प्रेइंग जैसे ड्रोन के माध्यम से देखते हैं कि शादी में इस्तेमाल होता है ड्रोन, जयमाला में देखते हैं कि फूल वूल के लिए जो आपका माला होता है वो ड्रोन से आजकल दिया जा रहा है। तो अब उस ड्रोन का इस्तेमाल हम लोग करेंगे छिड़काव के लिए, ठीक है, दवा के छिड़काव के लिए करेंगे ड्रोन का। तो किसान ड्रोन और 1400 करोड़ रुपए का जो आउटले इस बार का बजट का वो केन बेतवा नदी को जोड़ने के लिए, केन बेतवा नदी को जोड़ने के लिए 1400 करोड़ रुपए का आउटले है। इससे 9.08 इतना लाख फार्मर जो है, हेक्टेयर ऑफ लैंड जो है उनका सिंचाई होगा। तो बहुत सारे और भी पांच डी पी आर पांच रिवर्स के लिए ऑलरेडी किए गए हैं, तो उस बात को ध्यान रखिएगा। तो ये केन बेतवा प्रोजेक्ट के लिए 1400 करोड़ रुपए का आउटले है।
कितना एलोकेशन होगा प्रोडक्टिव लिंक इंसेंटिव स्कीम के लिए, जो हाई एफिशिएंसी सोलर जो मॉडल जो है दो सौ अस्सी गीगावाट जो कैपेसिटीज का जो बात किया जाएगा। मैं कहने का मतलब जो 280 गीगावाट जो सरकार का लक्ष्य है कि 2030 तक के हम सोलर पावर की बात करेंगे, सोलर पावर के माध्यम से 280 गीगावाट हम लोग उत्पादन करेंगे, तो उसके लिए प्रोडक्टिव लिंक इंसेंटिव होगा। जो हाई एफिशिएंसी का जो सोलर बना पाए, मैं छोटा सा सोलर बनाया उसमें ज़्यादा पावर हो, तो उन सोलर के बनाने के लिए जो प्रोडक्टिव लिंक इंसेंटिव स्कीम्स है उनके लिए जो एलोकेशंस की बात किया गया वो एलोकेशंस है इस बार का 19,500 करोड़ रुपये। ओके, कह रहा है कि जो टैक्स डिडक्शन लिमिट था, जो भी सर, राज्य सरकार के जो कर्मचारी थे उनका एनपीएस में दस परसेंट कट रहा था, तो उसकी जो अब डिडक्शन लिमिट है वो फोर्टीन परसेंट कर दिया गया। ठीक है, चौदह परसेंट कर दिया गया, इस बात को ध्यान रखिएगा। हम चलेंगे आगे। क्या बिगेस्ट सोर्स ऑफ इनकम है सेंट्रल गवर्नमेंट का यूनियन बजट में? तो सबसे ज़्यादा जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो पैसा आता है वो आता है उधारी से। सरकार उधार लेती है, बोरोविंग्स एंड अदर लायबिलिटीज, उधारी और जो अन्य देनदारियां हैं उनसे बिहार सेंट्रल गवर्नमेंट का सबसे ज़्यादा इनकम होता है। ओके, उसके बाद हमारा सेकंड में आपका जीएसटी आता है। ठीक है, देख सकते हैं कि पैंतीस जितना जैसे उनचालीस पॉइंट फोर फाइव लाख करोड़ रुपये इस बार है क्या हमारा बिहार सरकार का हमारा बजट है, सॉरी यूनियन का हमारा क्या है इस बार का बजट है, इतना रुपया खर्चा करेंगे हम लोग तो इतना रुपया हम लोग प्राप्त भी करेंगे। अब उसमें से पैंतीस परसेंट रुपया हम लोग उधार ले लेंगे और सोलह परसेंट रुपया हमारा जीएसटी कलेक्शन होगा, फिर उसके बाद इनकम टैक्स से हमारा पंद्रह परसेंट आएगा, फिर हमारा कॉर्पोरेशन टैक्स। तो ये सारे आपको सीरियल वाइज से आपको याद रखना है। सबसे टॉप पे आपका borrowings and other liabilities, second में आपका जीएसटी आएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। अब ये पूरा डाटा वीडियो को पॉज करिए और पूरा रट जाइए कि कैपिटल रिसीट हमारा कितना होगा अगर बोरोविंग्स को हटा दें, हमारा रिसीट पूरा विदाउट बोरोविंग कितना है बाईस पॉइंट चौरासी लाख करोड़, हम लोग उधारी इस बार इतना ले रहे हैं, टोटल रिसीट हमारा उनचालीस पॉइंट फोर फाइव लाख करोड़ रुपये, इतना रुपया हम लोग प्राप्ति करेंगे तो हम लोग उतना रुपया खर्चा भी करेंगे। ओके, ये रिसीट है, ये टैक्स से हम लोग हमारा इतना पैसा आएगा। ओके, उसके बाद सेंटर का जो नेट टैक्स इतना है, क्योंकि हमारा टैक्स का जो भी पैसा सेंटर का आता है वो हमारे राज्य सरकार को भी देनी पड़ती है। तो हम लोग करीब आठ पॉइंट आठ देख सकते हैं कि आठ पॉइंट सोलह लाख करोड़ रुपये जो हम लोग केंद्र सरकार राज्य को बांट देंगे और बाकी उन्नीस पॉइंट थ्री फोर लाख करोड़ रुपया जो हमारा सेंटर का नेट टैक्स। तो ये सारा डाटा तो महत्वपूर्ण है, लेकिन ये सब भी महत्वपूर्ण है। ग्रोथ टैक्स रेवेन्यू है, कैपिटल रिसीट का है, बाईस पॉइंट चौरासी वाला महत्वपूर्ण है, और ये तो आपका महत्वपूर्ण होगा ही। ओके, चलते हैं आगे। सरकार का सबसे ज़्यादा पैसा जाएगा कहाँ? ज़्यादा आप अगर लोन ले रहे हैं तो ज़्यादा पैसा आपको कहाँ जाएगा? लोन को चुकाने में। तो इंटरेस्ट पेमेंट में, ब्याज भुगतान में सरकार का पैसा लगभग आप देख सकते हैं कि जितना सरकार खर्चा करेगी उनचालीस पॉइंट फोर फाइव लाख करोड़ रुपया, मतलब आप समझिए लगभग और राउंड ऑफ फिगर में चालीस लाख करोड़ रुपया जो खर्चा सरकार करेगी उसका बीस परसेंट लगभग आठ लाख करोड़ रुपया सरकार इंटरेस्ट पेमेंट में खर्चा कर देगी। और बाकी आप देख सकते हैं सेकंड नंबर पे आपका डिफेंस पे आठ परसेंट खर्चा करेगी। ओके ठीक है, उसके सेकंड नंबर पर नहीं, मतलब कहने का डिफेंस पे। उसके बाद देखिए सेंट्रल सेंटर जो स्कीम है, सेंट्रल का जो स्कीम है उसमें पंद्रह परसेंट है। स्टेट का शेयर जो है जो देना पड़ता है उसमें सत्रह परसेंट होगा। तो ये डाटा याद रखना, ये परसेंटेज याद रखना कम से कम ऊपर से तीन तीन चार, ठीक है, ये ध्यान रखिए, बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आपको याद रखना ही पड़ेगा, बार बार ध्यान रखिएगा तो याद हो जाएगा। अब देख सकते हैं कितना कितना खर्चा करेगा। Capital expenditure, revenue expenditure Bihar सरकार का कितना, इसका बत्तीस लाख करोड़ है सेंट्रल गवर्नमेंट का। इग्नोर करेगा, मैं बार बार बिहार सरकार बोल रहा हूँ। ओके, कैपिटल एक्सपेंडिचर आप देख सकते हैं सेवन पॉइंट फाइव लाख करोड़ रुपया है, टोटल मिला के उनचालीस पॉइंट फोर फाइव लाख करोड़ रुपया हमारे साथ खर्चा है। हम लोग प्राप्ति करेंगे, राजस्व प्राप्ति करेंगे हम लोग बाईस लाख करोड़ रुपया, और कैपिटल रिसीट हमारा उनासी हज़ार है। ओके, फिर उसके बाद टोटल हमारा जो बिना उधार लिए हमारा बाईस पॉइंट चौरासी लाख करोड़ रुपया है। ओके, रेवेन्यू डिफिसिट हमारा इस बार का जो रहने वाला है वो हमारा तीन पॉइंट आठ प्रतिशत और फिस्कल डिफिसिट छः पॉइंट चार प्रतिशत और प्राइमरी डिफिसिट टू पॉइंट एट प्रतिशत। ओके, उस बार हमारा लास्ट सवाल है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो आउटस्टैंडिंग लायबिलिटीज़ है, जो सरकार का जो कर्जा है, मतलब कि अभी तक जो सरकार का जो कर्जा है वो जीडीपी का कितना प्रतिशत है। देखिए सरकार का जो कर्जा आउटस्टैंडिंग मतलब कहते हैं, मतलब कि पहले से भी कर्जा था, वो कर्जा चलते आ रहा है चलते आ रहा है। तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो आउटस्टैंडिंग जो लायबिलिटीज है वो हमारा जीडीपी का साठ पॉइंट दो प्रतिशत, मतलब कहने का मतलब बाहर भारत के ऊपर बहुत कर्जा है आपको देखने को लग रहा है, ठीक है। हालांकि वो कंप्लीट हो रहा है, आने वाले दशकों में देख सकते हैं कि पहले ये देखिए हमारा बीस इक्कीस में इकसठ था, फिर हमारा उनसठ हुआ, अब हमारा साठ, तो मतलब कहने धीमा धीमा हम लोग कम कम करेंगे, ठीक है। इस जो, जो आउटस्टैंडिंग लायबिलिटीज है इसको हम लोग कम करेंगे, रेवेन्यू जनरेट करेंगे तो कम होते जाएगा ही। ओके, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं, ये सेम चीज़ें आप पढ़ लीजिएगा, पूरा सेम चीज़ें यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। हाँ, तो हमारा आज के इस सेशन में हम लोगों ने 28 सवाल को किया और 28 सवाल से हम लोगों ने बहुत सारे सवालों को डिस्कस कर लिया, पूरा बजट को हम लोग यहाँ पे कवर कर लिए। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता होगा तो आप लोग सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करेंगे और कमेंट जरूर किया करिए, कमेंट जरूर किया करिए कहाँ पे क्या दिक्कत है, फीडबैक चाहिए हमें कि आपको समझ में आया, जितना मैंने 28 सवाल बताया तो आपको समझ में आया नहीं आया। ओके, हालांकि आज मैंने बार बार बिहार बोला है तो उसको इग्नोर करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।